Hello everyone, welcome to you all on my youtube channel. I hope you will be very good. तो आपकी जो gate की preparation है वो आपकी बहुत अच्छे से चल रहे होगे तो आज हम यहाँ पर जोलोजी के gate में आएवे last year's के question solve कर रहे हैं तो आज है हमारा part 6 जब ही आज का question start करते हैं आज का first question है match the house all insect vector in column first यहाँ क्या है column first में house all, जो insect vectors होते हैं या जो भी हमारे house होता है घर होता है उसमें गूम रहे हैं जो vectors होते हैं वो दिये हुए column first में and column second में है भी तीर associated disease column second में क्या है उससे associated disease दे लिया है हम यहाँ पर देखे हमारी जो first disease sorry insect vector दिया हुआ है वो है kissing bug जिसको hemiptera भी बोलता है तो यह क्या cause करता है यह करता है काजार disease जो है वो cause करता है तो पीका हो जाएगा हमारे three यह क्या memorize वाली चीजे है तो आप प्याद ही करने पड़ेगी कौन सी fly है वो कौन सा disease cause करती है यह हमारे सैंड फ्लाई तो सैंड फ्लाई जो होती इसको तेरा भी बोलता है यह करती है काला अज्वर यह हो जाएगा फोन फिर है dear यह cause करती है टूरा रेमिया disease तो इसका हो जाएगा second और फिर है oriental rat fly यह करता है साइफोन अब 13 जो होता है यह हमारे disease cause करता है वो है हमारे first first वाला जो option है वो हो जाएगा यह करता है विब्रॉनिक क्यों ठीक है इस तरह से जो हमारा option हम देखी पीका 3 है तो पीका 3 हमारे 2 में दिया हुआ है और उसके बाद है sandfly जो करती है हमारी kalazor तो यह हो जाया क्यों का 4 तो क्यों का 4 हमारे अनली एक में ही दिया है तो option नमर जो D है हमारा वो correct हो जाएगा P का 3 है हमारी क्यों का 4 है R का 2 है and S का हो जाएगा हमारी first ठीक है चलिए next question पर बढ़ते है next question है match the proteins in column first, column first में कुछ proteins दिये वह है with the organs in which they are maximally expressed in column second यहां क्या है column first में कुछ proteins दिये वह है and column second में उनका maximally यह कहा expressed होते है कौन से organ में expressed होते है वो दिया हुआ है अगर हम देखे P जो है हमारी क्रेटेन क्रेटेन आपको सबको पता है हमारी skin जो उठी है हमारे hair होते है हमारे nails होते हैं क्रेटेन प्रोटीन बहुत हाई amount में present रहता है फिर है surfactant, surfactant जो होता है यह हमारी जो lungs है उसमें present होता है, surfactant क्या करता है lungs में जो जैसे कि आपस में सुक्ड़े नहीं या ऐसे मतलब कि चिपके नहीं उसके लिए क्या है surfactant का का काम करता है lungs में फिर है pro carboxy peptides जो pro carboxy peptides होता है यह क्या करता है यह pancreas जो organ है उसमें present रहता है albumin protein होता है यह हमारे liver में present होता है ठीक है तो अगर आप देखिए हमारा है pico4 तो pico4 हमारे 2 options में एक इसमें है और एक इसमें है तो बाकिक options हमारे अलमें हो जाएंगे फिर देखते हैं surfactant 3 तो यह हो जाएगा यह हो जाएगा तो प्रीजी से लाइक किजिए सब्सक्राइब किया जदा जदा लोगों तक शेर किजिए थैंक यू